हेलो दोस्तो आपका स्वागत एक नए वीडियो में आज की इस वीडियो में आपको बताने वाला हूँ समसम ग्लेक्स ये 155G में किस तर से इडगे लाइटिंग सेटिंग कर सकते हैं नमस्कार दोस्तो मैं हूँ रोज जैस्वाल आप देखरो टेक्निकल आर्जेम आज की इस वीडियो में आपको बताने वाला हूँ दोस्तो इडगे लाइट के बारे में जो आपके बेक्ग्राउंड में चारो तरफ से लाइट जलता है तो इसके लिए दोस्तो आपको यह इंटरफेस आएगा आपके सामने फिलाल ओपन हो रहा है लोड लेने कबाद ओपन हो जाएगा तो चले इसको ओपन होने देते हैं ओपन होने कबाद इस पर एड़ आया थे इसको एड़ को आपको कट कर देना है इस तरह से आपको एलाउ करना होगा आगे जाने कबाद और चार option इसमें दिया है, सबसे पहले आपको इड़ ग्राउंड वाला light आपको मिल जाएगा, इसमें से जो भी light आपको set करना है, पहला वाला मैंने ok किया, apply वाला पर आपको ok करना होगा, apply करने के बाद यहाँ पर दो option आएगा, screen पर देखिए, इस तरह से देखना शुरू हो जाएगा, आपको home screen and lock screen, दो option आएगा, दोनों में आप a light set कर सकते हैं, यहाँ पर दो option आगया, तो आपको दोनों में click करना है, ताकि आपके screen पर आपको दिखे जो आपका mobile का screen है, lock होने के बाद वहाँ पर show करें, आपको दोन screen पर आपको इस तरह का light जो फिलाल दिख रहा है, देखिए, मेरे screen पर set हो गया है, और इस तरह का lighting चलना शुरू हो जाएगा, एड़ आता है तो एड़ को cut कर देना है, और आपके mobile पर हमेशा यह screen दिखेगा, जो बहुत ही बेतरिन और बहुत ही संदार दिख रहा है, application इसको open कर लिया, और back करते हैं, बेक करने के पाद यहाँ पर देख रहा है, 7 option है, 7 model से, आपके mobile के screen पर आप set कर सकते हो, इसमें से जो आपको select करना है, selector के set कर सकते हो, चलिए मैं दूसरा वाला select कर लिया हूँ, जो camera का option आता है, side वाला, तो इस पर apply करते हूँ, apply करने क पाद यहाँ पर set का option आ रहा है, तो चलिए इस पर click करते हैं, और set करने का दो option आता है, home screen और lock screen, दोनों पर आपको क्या करना है, set कर लेना है, पहले पर दूसरे पर दोनों option पर click करके set कर लेना है, फिर आपको अपने mobile के screen पर इस तरह की lighting देखना शुरू हो जाएगी, फ आपको नहीं पफंद है, फिलाल इसमें जितना option आ रहा है, वो सारा option आप अपने mobile के set कर सकते हो, set करके और चलिए अभी wallpaper में आगे, दूसरा option wallpaper का दिया है, live wallpaper यानि कि हर second में वो change होता रहेगा, उसका color, अलग-अलग design का दिखेगा, और color हर second आपकी mobile में change होता रहेगा, जो भी wallpaper आप set करोगे, चलिए एक wallpaper को select करता हूँ, पहला वाल जो wallpaper है, तो इसको अपने mobile में select करके इसको set करता हूँ, चलिए आ जाते है पहले वाले पे और उसको click करते है, पहले वाले option पे, हमने click कर दिया, lock screen and home screen, दो option आता है, आपको दोनों पे set कर लेना है, मैं दोनों पे set कर रहा हूँ, कि screen lock हो तो भी दिखाई दे, और screen चलू हो तो भी दिखाई दे, तो दोनों पे मैं यह वाला wallpaper जो live wallpaper है, हर second में change होता है, यहाँ पे add आया, तो add को cut कर देना है, फिलाल मैं add को cut कर दे रहा हूँ, cut करने के बाद, आपको दिखाता हूँ, मेरे screen पे इसको set करके, फिलाल home screen and lock screen दोनों पे मैं इसको set कर दिया हूँ, set होने के बाद, आपको दिखाता हूँ, देखिए मेरे screen पे set हो गया है, और हर second change हो रहा है, आप देखते जाए, मैं 10-15 second रखता हूँ, आप देख लीजे, अभी green हो गया, अभी blue हो रहा है, blue होने के बाद red होगा इस तरह से एक color change होता रहेगा automatic, देखिए अब धीरी-धीरे red में जा रहा है, फिर से green में जाएगा, हर second color change होगा, जैसे कि mobile पे देखके आपको मज़ा आ जाएगा, क्या ही color है, तो यह application है download कर लिजे, और फिर आप अपने mobile में इसको set करके, इसका फाइदा उटा सकते हैं दोस्तों यह video कैसा लगा, comment करके जरूर बताइए, video अच्छा लगा तो like कीजे, channel को subscribe कीजे और share कीजे, दोस्तों, मिलते हैं आपको next.